राकेश सिंह पदभार ग्रहण भोपाल मोहन कैबिनेट के मंत्री राकेश सिंह देर रात मंत्रालय पहुंचे, जहां उन्होंने लोक निर्माण विभाग में मंत्री के तौर पर पदभार ग्रहण किया। शुभ मुहूर्त के चलते मंत्री राकेश सिंह जबलपुर से भोपाल पहुंचे और विधि विधान और पूजा अर्चना के साथ मंत्री पद संभाला। इस मौके पर लोक निर्माण विभाग के अधिकारी और कर्मचारी मौजूद रहे। मीडिया से बातचीत करते हुए राकेश सिंह ने कहा कि पीएम मोदी के नेतृत्व में गतिमान भारत का नारा दिया गया था और आज भारत दुनिया की सबसे विकसित होने वाले देशों की श्रेणी में शामिल है। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री मोहन यादव के नेतृत्व में मध्य प्रदेश गतिशील और सबसे तेजी से विकास करने वाले प्रदेश में शामिल हो। विकास की दृष्टि से जो भी संकल्प लिया गया है उसमें हमारी भूमिका हो, उसको सुनिश्चित करेंगे। लोक निर्माण विभाग विकास के कार्यों के साथ साथ जनता तक पहुंचे, जनहित और जनता के जो भी कार्य हैं जिनसे जनता को लाभ हो सकता है, ऐसे सभी कार्यों में इस विभाग की महत्वपूर्ण भूमिका हो, ये मेरा प्रयास होगा। विभाग के सभी अधिकारियों और कर्मचारियों के सहयोग से मध्य प्रदेश में जो विकास के कार्य हो रहे हैं उसमें विभाग अपनी महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वहन करे। ये कार्य अकेले नहीं हो सकता, इसलिए मंत्रालय के सभी अधिकारी कर्मचारियों के साथ संकल्प को पूरा करेंगे। इस मौके पर सिंह ने मीडिया का भी आभार जताया।
विकास की दृष्टि से जो भी संकल्प माननीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा लिए गए हैं, उन सबको पूरा करने में हमारी भूमिका हो, इसको भी हम सुनिश्चित करेंगे। लोक निर्माण विभाग मध्य प्रदेश में विकास के कार्यों के साथ साथ जनता के, जनता तक पहुँचे, जनहित और जन कल्याण के जो भी कार्य हैं जिनसे जनता को सीधे तौर पर लाभ हो सकता है, ऐसे सभी कार्यों में इस विभाग की महत्वपूर्ण भूमिका हो, ये मेरा प्रयास होगा। आप सबके सहयोग से, विभाग के अपने सभी अधिकारियों और कर्मचारियों के सहयोग से मेरी ये कोशिश होगी कि विभाग मध्य प्रदेश में जो तेज़ी के साथ विकास के कार्य हो रहे हैं उनमें अपनी महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वहन करे। और ये कार्य अकेले नहीं हो सकता, इसीलिए मंत्रालय के सभी अधिकारी, कर्मचारी और मध्य प्रदेश का जितना भी विभाग का अमला है, उन सबके सहयोग के साथ इस संकल्प को हम पूरा करेंगे। मीडिया के मित्रों का सहयोग सदैव प्राप्त होगा, ऐसा मुझे विश्वास है।